22 सितंबर को बॉक्स ओफिस पर राज्चुमार राओ की फिल्म न्यूटन रिलीस के बाद से ही जर्चा में है जब से इस फिल्म को इस साल ओसकर में भारत की ओर से ओफिशिल एंट्री मिलने की खबर सामने आई है तब से ही फिल्म को लेकर लोगों में उच्सा और बढ़ गया है शायद यही वज़ा है कि फिल्म के कलेक्शन में शुक्रवार के बाद से उच्छाल आया है इस विकेंड रिलीज हुई फिल्मों में धूमी और हसीना पारकर के मुकाबले न्यूटन का रिस्पॉंस बहतर है न्यूटन ने ना सिर्फ ज्यादा कमाई की बल्कि शनिवार और रविवार को इसके कलेक्शन में भी भारी उच्छाल आया है वीकेंड के दौरान न्यूटन को ज़्यादा स्क्रीन्स मिली वहीं बाकी दोनों फिल्मों का रिस्पॉंस निराशा जनक रहा अब तक कि आंकडों को देखें तो सोमवार को इसका कलेक्शन शुकरवार से बहतर रहने की उमीद है क्योंकि शुकरवार को कमाई सबसे कम थी अब सोमवार को होने वाली कमाई से साफ होगा कि ये फिल्म इस हफते कितना आगे जाएगी चलिए एक नजल कलेक्शन पर डालते हैं इस फिल्म का फर्स डे कलेक्शन 96 लाग रहा और सेकिंडे कलेक्शन रहा 2 करोड 52 लाग वही तीसरे दिन इसमें उच्छाल आया और कलेक्शन रहा 3 करोड 42 लाग इसी के साथ न्यूटन ने अब तक 6 करोड 90 लाग कांखडा पार कर लिया है बताते इसका टोटल बज़र 15 करोड है देखना दिल्चस्थ होगा आम एक मसूरकर के निर्डेशन में बनी ये फिल्म बॉक्स आफिस पर कितना धमाल मचाती है फिलहाल आज की रिपोर्ट में इतना ही बाकी की अपडेट जानने के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूले HZ News की रिपोर्ट